हेलो बच्चों, I am Jagveer, chemistry faculty at competition. यार आज जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहा हूँ मैं, हो सकता है वो आप में से बहुत बच्चों का ड्रीम हो। मैं बात कर रहा हूँ कि आप अभी जिस एज में हैं, आप JEEMain, JEEAdvance एक बढ़िया आईक्यू वाले बच्चे हैं, उस एज से आप अगर Indian Army में जाना चाहते हैं तो आपके पास में क्या करियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं। बिना कोई टाइम वेस्ट करके बहुत सीधी सी बात करते हैं यार, जिसके लिए ऑफकोर्स टीम competishun जानी जाती है। हाँ जी, मैं बात कर रहा हूँ आपसे कि यार टी ई एस 46, मतलब टी ई एस का क्या मतलब है sir? Technical entry scheme 46 की बात कर रहे हैं अपन, ठीक है। टी ई एस 46 है ना, क्या है सर टेक्निकल एंट्री स्कीम मतलब? आ, इसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं दरअसल, है ना। देखो कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, पहले उसके बारे में बात करेंगे और बहुत डिटेल से मैं आपको एक एक चीज़ एलेबोरेट करूंगा इसके बारे में, क्या करना चाहिए क्या नहीं, ठीक है। सबसे पहले जो भी बच्चे आप में से, आ, बच्चे कौन से वाले, अनमैरिड मेल कैंडिडेट्स, ठीक है, और जिनकी एज कितनी होनी चाहिए सर, सिक्सटीन एंड हाफ से लेके नाइनटीन एंड हाफ के बीच में जो भी बच्चे हैं और जो आर्मी के लिए पैशनेट हैं और जिनका एक बेसिक आईक्यू है, बहुत इंटरेस्टेड हैं, जो चाहते हैं कुछ देश को सर्व करना, अरे आर्मी में जाना चाहते हैं यार, और वो भी ऑफिसर रैंक पे, तो वो सुन लें मेरी बात, है ना। तो मैं क्या कह रहा हूँ आपसे कि जो इस प्रोसीजर है, प्रोसीजर का नाम है टी ई एस 46, ऐसे निकलता रहता है टेक्निकल एंट्री स्कीम, है ना। ये 46 में टाइम है इसका दरअसल Indian Army में। इससे पिछले साल निकला था टी ई एस 45, उससे पिछले साल टी ई एस 44, इस तरह से टेक्निकल एंट्री स्कीम, ठीक है। टेन प्लस टू लेवल की है, मतलब आप जेई क्या कौन अप्लाई कर सकता है, अनमैरिड मेल कैंडिडेट्स हुए पास टेन प्लस टू एग्जामिनेशन, जिन्होंने पास किया हो किससे sir, physics, chemistry and mathematics, ठीक है, पीसीएम जिसको बोल देते हो आप, and appeared in JEE mains 2021 examination. क्या बात कर रहे हो सर? हाँ, और बाकी का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो फुलफिल कर रहा है तो वो बंदे अप्लाई कर सकते हैं। मतलब क्या मस्ट है, आप पीसीएम से हो, एग्रीगेट मार्क्स आपके 60% रहे हों, और दूसरा आप JEEMain में अपीयर हुए हों। JEEMain में अपीयर होने की बात क्या है कि आपसे सीआरएल पूछी जाएगी। मैं कह रहा हूँ किसी भी बंदे को अपनी कैटेगरी रैंक उसमें नहीं भरने की है, सीआरएल के लिए ही वो ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है। आपको अपनी रैंक भरनी पड़ेगी, उससे क्या होगा, कहीं ना कहीं प्रेफरेंस दी जाएगी जिसकी अच्छी रैंक होगी, ठीक है। बाकी दो बंदे हैं जिनकी सेम परफॉर्मेंस होगी, बाद में आ, सेम परफॉर्मेंस वालों में फिर अल्टीमेटली एक डिसाइडिंग फैक्टर तो सामने वाले के पास एक पॉइंट तो मौजूद होगा ना कहीं ना कहीं, इसलिए जितनी बेटर आपकी। लेकिन इन्होंने सिर्फ और सिर्फ क्या मांगा है, आप अपीयर हुए हो जेईई मेंस 2021 एग्जामिनेशन में, बस इतना बोला इन्होंने। इन्होंने बोला नहीं है कि आपकी क्या रैंक रही होगी, लेकिन जो फिलअप करने का आएगा JEEMain रैंक पूछेगा, जैसे ही आप फॉर्म फिल करेंगे उसमें JEEMain सीआरएल रैंक आपको फिल करनी पड़ेगी, ठीक है। समझ गए आप बात। नेशनैलिटी के बारे में कोई दिक्कत नहीं है ना। एज लिमिट मैंने आपको ऑलरेडी मेंशन कर दी कि साढ़े सोलह से आप कम नहीं होने चाहिए, साढ़े उन्नीस से आप ज़्यादा नहीं होने चाहिए, ठीक है, समझ गए।
ये वाला जो क्राइटेरिया ये फुलफिल होना चाहिए आपका, बस इतनी सी कह रहे हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मैंने मेंशन कर ही दिया आपको। और दूसरी बात क्या है, it's equivalent with a minimum aggregate percentage marks 60% आपके होने चाहिए पीसीएम में, ठीक है, तो आप एलिजिबल हैं, भर सकते हैं। और candidate must have appeared in JEE mains, क्योंकि भरवाएंगे भैया आपसे रहेंगे इसीलिए। और ये बात जो बोल रहा था आपसे कि सीआरएल रैंक आपको सिर्फ भरनी है, आपको कैटेगरी रैंक उसमें नहीं फिल करनी है, समझ गए आप, है ना, Indian Army है बेटा वो, ठीक है। अब बात आ रही है सर कितनी वैकेंसीज हैं। हमें पता है कि JEEAdvance में, जेईई मेंस में इतनी नंबर ऑफ सीट हैं और यहाँ पे सर कितनी वैकेंसी हैं, तो बेटा यहाँ पे 90 वैकेंसी हैं मिला के, ठीक है। टोटल 90 ऐसी सीट हैं जिन पे, जिनके लिए ये एग्ज़ाम लिया जा रहा, मतलब, अ, सॉरी, जिनके लिए ये टेक्निकल एंट्री स्कीम है। एग्ज़ाम, एग्ज़ाम नहीं है इसमें, तो क्या है सर? अरे एग्ज़ाम नहीं है, इंपॉर्टेंट बात सुन लें अब सारे लोग, ठीक है, इसके बारे में बाद में आ जाएंगे। जो, जो, जो मेन बात थी वो इसमें हो चुकी। क्या होगा, आप फॉर्म फिल करेंगे, 90 पोस्ट के लिए आपका एसएसबी होगा। जैसे ही आप ये फिल कर देंगे आपको एसएसबी के लिए बुलाया जाएगा। हाँ जी, एसएसबी क्या है, एक प्रोसीजर होता है 5 दिन का, जिसमें आपकी बहुत सारी चीज़ें चेक की जाती हैं, आपकी फिजिकल कैपेसिटी की चीज़ें चेक की जाती हैं, और बेसिकली फिजिकल की तो बहुत कम है, और बेसिकली आपका आईक्यू चेक किया जाता है, एक परफॉर्मेंस आप सामने वाले बहुत सारे टास्क दिए जाते हैं आपको उन 5 दिन में, उनको परफॉर्म करना होता है, एक प्रेजेंटेशन, ग्रुप डिस्कशन होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं यार उसमें 5 दिन के ड्यूरेशन में, ठीक है। आप कहीं भी यूट्यूब से एक बेसिक आइडिया ले सकते हैं, और नहीं तो आप चाहें तो जब तक इसके लिए आता है, और अगर आप फ्री हैं अभी तो आप कहीं भी कोई इंस्टीट्यूट वगैरह भी कुछ टाइम के लिए ज्वाइन कर सकते हैं, जो आर्मी के लिए डेडली पैशनेट है, मैं उनके लिए बता रहा हूँ, ठीक है। होगा क्या, अगर आप एसएसबी क्लियर कर लिए तो आपकी लाइफ बन जाएगी। क्या मतलब सर, जो 90 बच्चे होंगे उन 90 बच्चों को 5 साल की ट्रेनिंग दी जाएगी। मतलब सर हम तो सोच रहे थे जॉब लग जाएगी हमारी आर्मी में। अरे बेटा ट्रेनिंग का मतलब क्या है, टेक्निकल एंट्री स्कीम है, समझ रहे हो। 5 साल की ट्रेनिंग का क्या मतलब, 1 साल की बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग और 4 साल की बीटेक आपको कराई जाएगी। क्या बात कर रहे हो सर, आर्मी में बीटेक कराई जाएगी हमारी आर्मी में, वाओ, है ना। तो वही मैं कह रहा हूँ आपसे कि 1 साल की ऑफिसर ट्रेनिंग एकेडमी गया में आपकी ट्रेनिंग होगी, बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग, जहाँ पे बेसिकली आपकी एक बेसिक आईक्यू डेवलप करी जाएगी और आपकी फिजिकल ट्रेनिंग मेनली होगी। आपको फिजिकली फिट होने चाहिए, सारी चीज़ें होनी चाहिए, ऐसे ही नहीं कोई भी चला जाता, आर्मी है भैया वो, ठीक है, है ना। टेक्निकल ट्रेनिंग होगी फिर उसके बाद में टेक्निकल ट्रेनिंग 2 फेज में उन्होंने डिवाइड कर रखी है, 3 साल की और 1 साल की, दो अलग-अलग इंस्टीट्यूट में होगी ये चीज़ें, ठीक है। उसके बाद में क्या मिलेगा आपको इस ट्रेनिंग को सक्सेसफुल करने के बाद, टोटल 5 साल की हो गई, 1 साल की मिलिट्री और 4 साल की सिंपल बीटेक में ऐसे एक तरीके से कह रहा हूँ, है ना, 2 पार्ट में बांट रखी है उन्होंने, वो आप समझने के लिए आप समझ सकते हैं, एग्जैक्टनेस ये है दरअसल, ठीक है। क्या मिलेगा आपको, the candidate will be awarded, awarded engineering degree after successful completion of the final examination. और उसके बाद में क्या होगा, हाँ जी, इंजीनियरिंग डिग्री आपको दी जाएगी और इंजीनियरिंग डिग्री के बाद में आप समझो कि आपको कौन सी रैंक पे कौन सी रैंक पे कमीशन किया जाएगा। दरअसल आपको लेफ्टिनेंट की रैंक पे कमीशन किया जाएगा। बात समझ गए आप? ठीक है, आपको कौन बना दिया जाएगा? आर्मी में लेफ्टिनेंट की रैंक पर आप सेलेक्ट होंगे। लेफ्टिनेंट, अभी मूवी आई थी ना विक्रम बत्रा की, लेफ्टिनेंट विक्रम बत्रा, कारगिल, परमवीर चक्र, है ना, वो कैप्टन बाद में बन गए थे। दो साल का प्रमोशन होता है, बाद में कैप्टन बन जाते हैं। किसी ने सुनी हो ये रैंक में एलेबोरेट कर देता हूँ। पहले देखो, दो साल के प्रमोशन के बाद में आप कैप्टन बन जाओगे, फिर आप मेजर बन जाओगे छः साल के बाद में। वो कुछ नहीं करना, वो तो आपको कुछ क्राइटेरिया फुलफिल करने होंगे, ठीक है, वो आप बनते जाओगे। फिर लेफ्टिनेंट कर्नल है, फिर कर्नल है, है ना, और फिर brigadier, major general, lieutenant general, और इस तरीके से अल्टीमेटली आप, ये आपके फर्दर प्रमोशन हैं, ठीक है। और सैलरी बहुत लाजवाब है, पूरे इंडिया में सबसे खतरनाक सैलरी होती है, क्योंकि आर्मी में बहुत सारे रिस्क अलाउंस भी होता है और आर्मी का भी पर्टिकुलर एक बेसिक पे होता है। अगर आर्मी में सर्व कर रहे हैं आप ऑफिसर रैंक पे, बहुत सारी चीज़ें हैं वहाँ पे, तो इस चक्कर में अलाउंसेस वगैरह मिल के सैलरी बहुत शानदार होती है, ठीक है, है ना। ये बेसिक है, ये बेसिक है। अब इसमें जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के सैलरी जो होती है eighty two eighty five thousand या नाइन्टी थाउजेंड, और वो भी Indian Army में लेफ्टिनेंट की पोस्टिंग आपको मिल रही है, ठीक है। इससे बेहतरीन कुछ नहीं हो सकता। जैसे मैं आपको बता रहा था कि पंद्रह हज़ार पाँच सौ तो फिक्स ही है आपके मिलिट्री सर्विस पे के नाम पे, है ना। ये सारी चीज़ें यार आप देख सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत अलाउंसेज वगैरह हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, है ना, ठीक है। यहाँ पच्चीस हज़ार का ये है लेफ्टिनेंट, और उससे अब आप तो लेफ्टिनेंट में जाने वाले हो, आपको कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर आपकी सियाचिन में पोस्टिंग हो गई तो यार अलाउंस ही है forty two thousand five hundred per month, जो कि बहुत टफ लोकेशन है, ठीक है। वहाँ पे सैलरी इंसान की डबल से भी ज़्यादा होती है, आप देख भी सकते हैं, है ना। यूनिफॉर्म अलाउंस आपको मिलेगा ट्वेंटी थाउजेंड पर। ये अलाउंसेस हैं, इनके बारे में ज़्यादा बात नहीं कर रहा, डीए वगैरह क्या होगा, ये सारी चीज़ें क्या हो रहेंगी, ठीक है। ये तो जब आप कमीशन होंगे तब की बातें हैं, है ना। बहुत गजब फैसिलिटीज़ हैं सारी की सारी, सब कुछ लाजवाब है यार, है ना। तो मैं तो सिर्फ इतना कहूँगा, क्या करना है, एप्लीकेशन ऑनलाइन एक्सेप्ट किए जाएंगे आपके, कैंडिडेट को क्लिक करना है ऑनलाइन एप्लीकेशन पर, वेबसाइट पर जाना है join Indian army dot N I C dot in पर, ठीक है। और क्या-क्या चीज़ें आपको चाहिए, documents, documents will also be carried along the application form. Class tenth की सर्टिफिकेट जिसमें ओरिजिनल डेट ऑफ बर्थ आपकी है, इसीलिए चाह रहे हैं वो लिखा है ना साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस। दूसरा क्लास ट्वेल्थ और ID proof, original copy of result JEE main, ये सारी चीज़ें समझ गया। तो ये सारी बातें हैं यार जो मैंने बता दी। आपको कुछ इंस्ट्रक्शन चाहिए आप पढ़ सकते हैं। सर ये हमें कहाँ से पढ़ना है, कहाँ ये चीज़ मिलेगी, उसके बारे में आपको हल्का सा बता देता हूँ। आप सिंपल से क्या करें, गूगल पे जाएं, गूगल पे टाइप करें आप सरकारी रिजल्ट, ठीक है, सरकारी रिजल्ट गूगल पे टाइप करें आप, है ना। आप यहाँ पहुँच चुके हैं। सरकारी रिजल्ट के बाद में आप सीधे यहाँ पे जाएं, ठीक है। यहाँ क्या मिल जाएगा, यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। आपकी एप्लीकेशन फ़ीस जीरो है। बेटा बहुत बच्चों को रहता है कि पता नहीं इस यहाँ पे ये एप्लीकेशन फ़ी के नाम पे भी बहुत कुछ ले लेंगे, नहीं, जीरो है। General OBC SC ST आप कहीं के भी हो, कोई मैटर नहीं करता है, आपकी जीरो एप्लीकेशन फ़ी है, ठीक, कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं किसी के लिए भी। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स जिसके बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसीलिए इंपॉर्टेंट होता है कि पूरी की पूरी वीडियो देखनी चाहिए किसी भी इंफॉर्मेशन से रिलेटेड। एप्लीकेशन कब से बिगिन होंगे सर? सात दस दो हज़ार इक्कीस से शुरू होंगे, आठ ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक चलेंगे। मतलब हम्म, आज कितनी हो गई? आज हो गई बाईस, तो आपके पास चांस है। मैं कह रहा हूँ आज और कल में जिन जिन को भी अप्लाई करना, बेटा फीस कुछ लगी नहीं रही, अप्लाई कर दो ना यार, ठीक है। उसके बाद में एडमिट कार्ड वगैरह आ जाएंगे, वो कोई दिक्कत नहीं है, वाली बात मैं बता ही चुका हूँ आप लोगों को ऑलरेडी, ठीक है। वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन था, है ना, जो मैंने आपको एलेबोरेट किया। टोटल नब्बे पोस्ट रहेंगी करीब, ये सारी चीज़ें हैं। अब बात जो मैं बता रहा था वो मैंने यहीं से डाउनलोड किया था, और डाउनलोड नोटिफिकेशन वाला, यहाँ से आप डाउनलोड करके उसे पढ़ सकते हैं और अप्लाई नोटिफिकेशन, अप्लाई ऑनलाइन पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करके जैसे ही जाएंगे यहाँ ये खुल जाएगा। ये उनके लिए है दरअसल जो पहले से रजिस्टर्ड हैं वो यहाँ पे आएंगे, और जो नए बच्चे हैं एनरोलमेंट करना चाहते हैं, नया रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, कह रहा है ना न्यू रजिस्ट्रेशन, ठीक है, तो क्या करें, रजिस्ट्रेशन पे जाएं, नया रजिस्ट्रेशन, ये पॉइंट पढ़ें दरअसल, ठीक है, और फिर कंटिन्यू करके आप यहाँ पे अपनी पर्सनल डिटेल रजिस्टर कर सकते हैं। और यहाँ से जो यूज़र नेम और पासवर्ड आपके पास जनरेट होंगे, आप बाहर आके उन यूज़र नेम और पासवर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर ऑलरेडी रजिस्टर्ड वाले इन जगह पे यूज़र नेम पासवर्ड और कैप्चा फिल करके और लॉगिन करके आप जो भी सामने वाला पूछ रहा है, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट जो भी भरनी है और आपकी JEEMain की रैंक, वो फिलअप कर सकते हैं। होपफुली कोई भी क्वेरी आपको इससे रिगार्डिंग नहीं होगी। कुछ है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दें, we will address your comments. Thank you everyone. और मैं चाहता हूं कि यार आप ऐसे बहुत लोग जो भी इंटरेस्टेड हैं उनको अब तक नहीं पता था कि इसमें क्या सीन है क्या नहीं है, मैंने आपको सारी चीज़ें एलेबोरेट कर दी बहुत आराम से, है ना। अ, जो भी इंटरेस्टेड है कम से कम वो फॉर्म ज़रूर फिल करें, ठीक है। All the best from team competition, from Jagveer. Thank you.